वेलकम तो आज हम 24 तिर्थंकर और उनके सिंबल के बारे में जानेंगे विद मेमरी ट्रिक तो आज भी मैं आपसे एबात कहना चाहता हूँ कि आज हम जो भी परेंगे वो बिल्कुल भूल नहीं पाएंगे आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे ठेके यहां पर देखिए लौड रिशब देप या रिशब इनका सिंबल है ऑक्स तो अभी इस बात को कैसे याद रखें यहां पर मेमरी ट्रिक है डिसी कपूर एक ऑक्सपोर डिक्सेनरी उनके पास था यहां आप इमाजिनेशन कर लीजिए यहां पर कि उस ऑक्सपोर डिक्सेनरी पे ऐसा पिक्चर उन्होंने देख लिया ऐसा इमाजिनेशन करने पे आपको अप्याद रख सकेंगे ठीक है मैं यहां पर एक बात पताना चाहता हूँ कि काफी सरे रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि मेरा हिंदी अच्छा नहीं है लेकिन मैं हिंदी ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ देखे मैं बेंगॉल से हूँ बेंगॉल बेंगॉली भासा जानता हूँ तो इसलिए मेरा हिंदी ठीक नहीं है तो इसलिए मैं आप सबसे समाच आता हूँ तो अगर मैं हिंदी में नहीं करूँ और दुसरा कोई भासा में करूँ तो हमारे अंदर वे फिलिंग नहीं आएगा क्योंकि हमारा नेशनल लंग्वेज हिंदी है और संग्दिधान में भी हिंदी को डेवलोप्मेंट के लिए बोला गया है हिंदी के डेवलोप्मेंट के लिए तो मैं समझता हूँ हिंदी से ही अगर नौलेज को दिया जाए तो अच्छा होगा इसलिए मैं हिंदी को ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ अगले कुछ वीडियो में मैं साइद हिंदी को ठीक कर पाऊ तब तक के लिए देखते रही है, यहाँ पर देखिए लॉट अजीत नाथ लॉट अजीत, तो इनका सिंबल था अब इसको कैसे याद रखे इसके लिए देखिए, अजीत अगर कर जी है तो यहाँ पर मैं और एक बात बताना चाहता हूँ, मैं बार-बार एक बात बोलता हूँ कि यहाँ पर किसी को हिमिलट नहीं किया जा रहा है यहाँ पर जस्ट हम मेमराइस करने की कोशिस कर रहे हैं फिर यहाँ पर देखिए लॉट संभब नाथ तो इनका जो संभल था वो था घोड़ा तो अब इसे कैसे याद रखे इसके लिए देखिए मैक मोहन जी जो है उनका एक बहुत ही फेमस रोल था सोले में, वो था संभा संभा तो अब इसको इस घोड़े के साथ लिंक कर लीजिए यो घोड़े पे जा रहे थे संभा घोड़े पे जा रहे थे तो इससे आप कभी भूल नहीं पाएंगे, ठीक है फिर अब देखिए अभिनांदन, अभिनांदन लॉड अभिनांदन का जो सिंबल है, वो है मंकी आपर आप देख सकते हैं मंकी है फिर्स्ट फ्री लेटर है मैं थोड़ा सा पीछे ले जा रहा हूँ आपर देखिए अ, बी, एई, छे फ्री लेटर आप लिले जिए क्यूंकि फ्री या चार नमबर या लेटर हम इनिशियली मेमराईज कर सकते हैं जैसे कि फोन नमबर हुआ हम तीन तीन नंबर करके डिवाइड करके याद कर सकते फोन नंबर को तो इसे लिए ये भी एक साइकोलोजी का पार्ट है ऐसे भी याद रख सकते हैं इनिशियल थ्री लेटर ले लिजिए और देखे अभिशक बच्चन उन्होंने क्या किया ट्राइ टू गीव पूट टू मंकी मंकी को वो कुछ दे रहते ठीक है फिर यहाँ पर देखिए सुमती नाथ सुमती नाथ इनका जो थाओ था रेड गुस तो अब इसे कैसे याद रखें यहाँ पर देखिए जो इनिशियल थ्री लेटर है इसको ले लीजे फिर और देखिए सुमिता शेन और रेड गुस इस दोनों को लिंक कर लीजे कोई स्टोड़ी बना लीजे तो आप कभी नहीं भूल पाएंगे फिर लॉट पत्म प्रभा या पत्म प्रभू यहाँ पर उनका जो वह सिंबल है वह है लोटस मेमोरी ट्रिक है यहाँ पर देखिए पद्म लक्ष्मी यह जी जो है वह एक्टरस है तो यहाँ पर यह पिक्चर जो है दिमाग में रख लीजे थोड़ा सा इनके बाड़े में जान लीजे हाला कि जरूरी नहीं है अब थोड़ा सा इस पिक्चर आपके दिमाग में रहे जाए तो अच्छा है ठीक है पर नेक्स्ट अब इनका है यह लास्ट इनिशियल जो थ्री लेटर है यह ले लीजे और सास्ति का जो सिंबल है सास्ति का अब यहाँ पर देखिए सुप्रिया पाठक सुपार्स लौट सुपार्स उनका जो सिंबल था और सास्ति का था है यहां पर दखे एकी इनिशील जो फ्री लेटर है वह मैंने ले लिया, यहां पर क्या करना है, यहां पर दखे जो स्वस्तिका का जो सिंबाल है, यहां पर चला गया, ठीक है, बिन्दिया हो गया, तो फिर और एक है चंद्रपभा चंद्रपभा आप इसको उतना ठीक तरीके से मेमोराईस आप इजिली कर सकेंगे क्योंकि चंद्र जो है हिंदी में बेंगॉली में भी चांदी होता है और हिंदी में भी चांदी होता है इनिशियल चंद्र से आपको मुण एस सिंबल याद ठीक तरीके से आही जाएगा लेकिन फिर भी एक देखिए इनका नाम है चंद्र चूर सिंग है इस सिंबल आपर चला गया फिर फिर है चंद्र भभा के बात यहापर पुस्प दंतिया उनका क्रोक डाइल है अब अमर प्रेन में सिर्मिला टैकोर ने एक रोल अदा किया था उन्होंने रोल अदा क्या था उन्होंने वो था पुश्पा का तब इस के साथ इस रोल के साथ आप एक क्रोकोडाइल लिंक कर लीजिए ठीक है नेक्स्ट भगवान सीतला ना ते अब इनका जो सिंबल है वो है वेसिंग ट्री यानि कल्प बिक्ष्ट ये टेंथ जाएने तरितंकर है इस बात को याद रखिए टेंथ जाएने तरितंकर इस टेंथ को कैसे याद रखना है इसके लिए आपको टेंथ जो है वान जो है वो बैट के तरह देखना लगता है और जिरो जय हो बाल के तरह यहां पर बैट बाल आप imagination कर लिजिए bad ball ठीक है फिर इसको कैसे याद रखें यहाँ पर देखिए जो सीतला देवी है वो एक एंसेंट फ्लोग डेटी है तो आप देखे होंगे कि किसी मंदिर के पीछे बरा सा पीपल का ट्री होता है या कोई बरा सा ट्री होता है तो आप ऐसा imagination कर लिजिए देखा ही होगा इतना imagination करने की कोई जरूरत नहीं है common picture है इंडिया में तो यह मंदिर है सितला देवी का यहाँ पर देखिए बरा सा पेर है और facing tree facing tree ठीक है यह picture आपको याद होना जाहिए फिर अब इसको कैसे याद रखे श्रेयशनात अब इनका है rhinosaurus याने के गेंडा अब देखिए श्रेया खोशल यहाँ पर peculiar सा एक picture बनाया हुआ है मैंने तो यहाँ पर देखिए chips है chips potato chips है chips के उपर rhinosaurus याने के गेंडा का एक picture है तो यह chips जो है खाड़े ही थी ठीक है ऐसा अगर imagination कर लीजिएगा तो आप कभी नहीं भूलेंगे ठीक है फिर बसु पुजा तो बसु पुजा फिमल बफेलो यह आप ऐसे memory trick कर लीजिए कि सड़ी में फिलेंगे चला गया ठीक है तो बसु पुजा आप ऐसे याद कर लीजिए कि बसु किसी आदमी का नाम है बसु और भू पुजा कर रहा था एक फिमल बफेलो का ऐसे फिर से मैं बोल रहा हूं कि एक आदमी का नाम था बसु और वो पुजा कर रहा था एक फिमल बफेलो का फिर देखिए लौट बिमलनाथ बिमलनाथ का जो संबल है वो है सुकर यानि के पिक अब यहाँ पर देखिए भीम छोटा भीम और वो सुकर के साथ यानि की पिक के साथ खेल लादा है ऐसा में मेमराइज कर लीजिए इमेजिनेशन कर लीजिए फिर लौट अनंत नाथ इनका जो सिंबल है वो है फैलकॉन यानि के बाच अब इसको आप ऐसे याद कीजिए कि इसको आप ऐसे याद कीजिए अनंत नाथ अनंत किसी का नाम आप का आप ऐसे याद कर लीजिए अनंत और वो दूर कहीं बाच यानि की फैलकॉन को देख रहा था फैलकॉन को उड़ते हुए देख रहा था, दूर कहीं चला जा रहा था वो फैलकॉन, ऐसे याद कर लीजिए, थोड़ी दर के लिए आखे बंद करके याद कर लीजिए, ऐसा, ठीक है, फिर, लॉट, धर्मनाथ, ठीक है, धर्मनाथ का बज्र है, सिंबल, तंडर बॉल्ट, अब इसे कैसे याद रखे, धर्मनाथ जी है, यहाँ पर थंडर का एक एट पर यहाँ पर जो थंडर का जो सिंबल है, यह आ गया, ठीक है, उन्होंने थंडर बॉल्ट के सामने बोला, कि थंडर बॉल्ट, फिर, यहाँ पर देखिए, सांती नाथ, उनका जो सिंबल है, वो है डियर, हिरन, आप ऐसे याद कर लिजिए कि सांती, कोई पिक्चर में, कोई जाना पहचाना सा, कोई कैरेक्टर तो आपका होगाई, जिनका नाम सांती होगा, उसके साथ इस डियर को लिंक कर दीजिए, और अच्छी तरीके से उस पिक्चर को कि दमाग में बैट जाना चाहिए, तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है, तो फिर, इस नाम के साथ बखड़ा जो है, वो लिंक होना चाहिए, ठीक तरीके से लिंक होना चाहिए, कुन्थोनात, तो इन्हें फल्गु भी कहा जाता है, फल्गु, तो, यह मेमोरी ट्रिक आप बनाईएगा, अगर आपको नहीं आ रहा है, तो प्लीज मुझे कॉमेंट कीजिएगा, तो मैं कोशिश करूँगा, ठीक है, फिर, आरानात, आरानात का एक फिस, ठीक है, तो इसको तो आप करी सकेंगे, इनिशियल त्री लेटर ले लिजे, तो इसके साथ लिंक कर दीजे, ऐसे कीजिए तो, यह भी आप कीजिएगा, फिर, माली नात, और उस सिंबल है, काजस, तो अब इसे कैसे याद रखे, अब पर मेमोरी ट्रिक है, सॉर्डी, अब इसे याद करने के लिए हम हिंदी में क्या बोलते, माली को, देखे, गार्डेनर को हम माली बोलते हैं हिंदी में, अब यह माली, जो है, वो गार्डेन में मिट्टी खोद रहा था, और उसे समय उसको एक कलस मिल गया, एक सीक्रेट सा कलस उसको मिल गया, और उसने सोचा कि इसमें कुछ होगा, ठीक है, ऐसा अब स्टोरी बना दीजिए, फिर मेमोरी ट्रिक बनाना है, ठीक है, फिर आते हैं नैमी नात, नैमी नात, ब्लू वाटर लिली और या ब्लू लोटस, हरा कमल, और फिर आता है, लोट अगियो नैमी होगा, यहाँ पर गल्ती हो गया, यहाँ पर अगियो नैमी होगा, तो इनको भगवान कृष्ण का छोटा भाई भी कहा जाता है, ठीक है, यहाँ पर अगियो नैमी होगा, यह थोड़ा सा, सॉरी इसके लिए, अगियो नैमी होगा, यह नैमी नात, यह भी ठीक है, इनका है संक, ठीक है, अब, अब, यहाँ पर देखिए, साउंड लाइक नानी, अब सोच लिजे कि आपका जो नानी है, वो शंक जो है, वो बजा रही थी, फिर एक पर्शनात, इनका है नाग, स्नेक, ठीक है, अब, ऐसा सोच ना होगे कि पर्श, पर्श आपका कोई, ऐसा नाम सोच लिजे कि उनका नाम है पर्श, और वो नाक से खेल रहा था, ठीक है, फिर, है महाबीर, यह लास्ट, एक तम 24 तीर थंकर है, और इनका, जो महाबीर का जो सिंबल है, वो है लाइन, ठीक है, तो, अब देखिए, महाबीर बोलने से, automatically हम हनुमान जोर जाते हैं, महाबीर हनुमान, ठीक है, तो, महाबीर हनुमान का जो पिक्चर है, वो लाइन के पास परा हुआ था, ऐसा सोच लिजे, ठीक है, या महाबीर हनुमान, लाइन के, पीट के उपर, ऐसा सोच लिजे, ठीक है, फिर, next हम कुछ मैं question करता हूँ आप 15 मिनिट में इसका जवाब दीजिएगा who was the 23rd तिर्थंकर आप जाई निजम आपका option है a. Lord Parsonath Lord Nebhinath c. Lord Mahavira d. Lord Malinath ठीक है और एक question है कि the symbol of भगवान सीतलानात तो आपका option है a. Falcon यानि के बाच b. Kalp ब्रिक्ष यानि की वेशिंग ट्री c. Lion d. Lotus थैंक यू फेरी मिच आज के लिए इतना ही और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है और भी अपडेट पाने के लिए तिल डेन स्टे ट्यून बाबाई